Hello guys, welcome back to my YouTube channel Vandu handcraft. आज के वीडियो में हुडी तैयार करेंगे। इसके लिए हमने यहाँ दो कलर के वेलवेट फैब्रिक को लिया हुआ है। आप कोई भी दो कलर के वेलवेट फैब्रिक को ले लें। आप यहाँ एट इंच एट इंच लंबाई और चौड़ाई के दोनों फैब्रिक को कट कर लें। फैब्रिक को कट कर लिया है। यहाँ इस तरह आप बराबर करते हुए मोड़ें और फिर इस तरह मोड़ते हुए आप इसे अच्छी तरह बराबर कर लें। अब यहाँ कॉर्नर से रखते हुए यहाँ मार्क लगा लें। अब यहाँ इसे कट कर लें, या फिर आप कोई भी प्लेट के मदद से आप रखते हुए पूरी में मार्क लगा लें और इसे कट करके निकाल लें। हमने यहाँ दोनों फैब्रिक के यहाँ पीस को कट कर लिया है। इसकी जो डायमीटर है वो एट इंच की है। ये सीधी साइड है और इस तरह आप येलो कलर की जो सीधी साइड है इस तरह रखते हुए दोनों पीस को आप इस तरह बराबर एक दूसरे पे रख लें। अब यहाँ इस तरह आप मोड़ें। यहाँ laddu gopal जी की कमर मार्क करेंगे। अगर आप वन नंबर laddu gopal जी के लिए तैयार करना चाहते हैं पोशाक को तो आप सिक्स इंच के डायमीटर को कट करें, टू नंबर के लिए सेवन इंच के डायमीटर को कट करें और जितनी भी laddu gopal जी की आप नंबर बड़ी होती जा रही है आप एक एक इंच आप बढ़ाते जाएं डायमीटर को। और जब हम कब फैब्रिक को कट करेंगे तो फैब्रिक हमें हमेशा जिस नंबर laddu gopal जी के लिए तैयार करनी है उससे एक इंच बड़ी डायमीटर को कट करें फैब्रिक, क्योंकि दोनों किनारे स्टिच में फैब्रिक जाएगी तो मार्जिन के लिए हमने यहाँ एक इंच एक्स्ट्रा रखा है। अगर आप वन नंबर laddu gopal जी के लिए तैयार करना चाहते हैं तो सिक्स इंच की हमें तैयार चाहिए, तो आप एक इंच बड़ी कट करें, सेवन इंच का डायमीटर को कट करके वन नंबर laddu gopal जी के लिए तैयार करें। हर नंबर के laddu gopal जी के ड्रेस को तैयार करने के लिए आप एक इंच बड़ी ही डायमीटर को कट करें। यहाँ हम टू और थ्री नंबर laddu gopal जी के लिए तैयार करना चाहते हैं तो हमें कमर हम हाफ इंच पे मार्क लगाएंगे, पॉइंट फोर इंच पे आप मार्क लगा लें। इस तरह पूरी सर्कल आप हाफ इंच पॉइंट फोर इंच पे मार्क लगाते हुए पूरी सर्कल आप कट कर लें। इस तरह कट कर लें आप। अब हमें यहाँ फिर से बराबर करनी है और नीचे की ओर से एक और आप इस तरह वन इंच पे मार्क लगाएं और यहाँ इस तरह आप मार्क करके कट लगा लें या इस तरह फैब्रिक को पहले कट कर लें। या कमर आप इस तरह मेज़र कर लें, ज़्यादा खींचे नहीं फैब्रिक को, क्योंकि ये वेलवेट फैब्रिक है, स्ट्रेचेबल होती है। तो आप हल्के हाथों से यहाँ मेज़र करके देख लें। यहाँ फाइव एंड हाफ इंच हमें कट करनी है। और हुडी के लिए हमने यहाँ दो पीस कट करके रखा हुआ है। इसकी जो लंबाई है वो फाइव इंच की है और चौड़ाई टू एंड हाफ इंच की है। और हम यहाँ यहाँ इस तरह के उलन लेस को यूज़ करेंगे। आप किसी भी कलर के उलन लेस को ले सकते हैं। सबसे पहले आप दोनों पीस को इस तरह यहाँ उल्टा कर लें और यहाँ ऊपर की ओर हमें स्टिच लगानी है। ऊपर की ओर ये जो ओपन साइड है इस ओर है, ये फोल्डेड साइड है, तो आप यहाँ ऊपर की ओर स्टिच लगा लें, यहाँ कट कर लें। इस तरह इस पीस में भी हम स्टिच लगा ले रहे हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और पास के बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे मेरे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और मेरे इंस्टाग्राम हैंडल और फेसबुक पेज पे भी मुझे फॉलो करें। यहाँ हमने स्टिच लगा लिया है पूरी। ये सीधी साइड है, यहाँ इस तरह ये नीचे की जो पोर्शन है यहाँ रखते हुए स्टिच लगा के इसे भी रेडी कर लें। दोनों पीस में हमने कैप को स्टिच कर लिया है। अब यहाँ ये सीधी पार्ट है और एक पीस को आप यहाँ इस तरह पलट के उल्टा रखें, यहाँ इस तरह रख के हमें स्टिच लगानी है। और इस समय ही हमें यहाँ लेस को भी स्टिच करना है। तो लेस को यहाँ आप उल्टा, जो ये सीधी साइड है इसे हम यहाँ अंदर की ओर रखेंगे, यहाँ इस तरह रखें और यहाँ इस पीस को भी यहाँ रखते हुए आप बराबर कर लें।
कुछ दूर नीचे की ओर छोड़ते हुए।
जो स्टिच वाली पोर्शन है इसे यहाँ इस तरह पकड़ लें और एक इंच नीचे की ओर से आप यहाँ स्टिच लगाना शुरू करें।
फैब्रिक को ज़्यादा खींचते हुए आप स्टिच ना करें क्योंकि ये वेलवेट फैब्रिक है, स्ट्रेचेबल होती है तो ये खिंच जाएगी। आप इसे हल्के हाथों से ही रखते हुए यहाँ स्टिच लगाएं। अब यहाँ नीचे की ओर लेस को इस तरह घुमाते हुए रखें और फैब्रिक को रखते हुए यहाँ भी स्टिच लगा लें नीचे की ओर पूरी में। अगर आपको लेस को स्टिच करने में थोड़ी भी दिक्कत आ रही हो तो आप एक एक पीस को लेस के साथ स्टिच करें। पहले आप नीचे वाले फैब्रिक के ऊपर रखते हुए पूरी में स्टिच लगा लें और फिर इस ऊपर वाले फैब्रिक को रखते हुए आप स्टिच लगाएं तो आपको आसानी होगी। यहाँ हमने पूरी में स्टिच लगा ली है। अब जो एक किनारे हमने यहाँ खुला छोड़ा था इससे यहाँ पलट लेंगे। तो आप थोड़ी थोड़ी धीरे धीरे करते हुए आप यहाँ फैब्रिक को पलट लें। अब जो हमने यहाँ लेस को एक्स्ट्रा रखा था स्टिच करते समय, इसे इस तरह रखते हुए यहाँ स्टिच लगा लें। यहाँ इस तरह आप पूरी में स्टिच लगा लें। हमने यहाँ पूरी में स्टिच लगा लिया है। आप इस तरह दोनों ओर से अपने लड्डू गोपाल जी को पहना सकते हैं। ये हुडी आप टू और थ्री नंबर लड्डू गोपाल जी को पहना सकते हैं। तो शॉल की तरह आप अपने लड्डू गोपाल जी को इस तरह पहना के उड़ा सकते हैं। ठंड नहीं लगेगी, चारों ओर से ढकी हुई होगी। तो आप इस तरह अपने लड्डू गोपाल जी के लिए तैयार करें। वीडियो आपको कैसा लगा गाइस प्लीज़ मुझे कमेंट करके बतलाइएगा। अगर वीडियो पसंद आए हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। पास के बेल आइकन को प्रेस करें, ऑल पे क्लिक करें, जिससे मेरे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और मेरे इंस्टाग्राम हैंडल और फेसबुक पेज पे भी मुझे फॉलो करें। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। राधे राधे।